गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों वेलकम बैक पर मिदिने व्लॉग में तो अभी सुबह सुबह के बज़रे साड़े साथ और मैं लगी दुबारा से काम करने के लिए किशन में तो खेर अभी मैंने सुबह का चाय नहीं लिया है और स्कूल के वल आयूसी गया सुरी दुरू गया उसको जो खाम हो रहा था उसको मैं नहीं भीजा और सुबह का जो कप होता है मेरा चाय का वो उसको लेने में मुझे पॉन्यार्ट होई जाता है क्योंकि मैं कीचन का टुटल काम कर लेती हूँ जिसे बच्चों का लंचो अगरा हो इनका नास्ता हो और कीचन क साफ सपाई नीचे का फर्स को छोड़कर स्लैब हो गया सुला वगरा हो यह सब साफ करने के बाद ही में चाय का अपना पहला कप लेकर बैठती हूँ क्योंकि मुझे ना चाय ना तसली से पीना पसंद है काम करते रहे उसमें चाय का कि कि सिप लेकर पीते रहो तो बिल्कु तो बस चाय का कप लेकर बैठ गई हूँ मैं अपने फिवरिट प्लेस पर और एक एक सीप का मज़ा उठा रही हूँ यही टाइम मुझे अच्छा लगता है चाय लेकर बैठना एकदम आराम से तसली से ना कोई काम का टेंसर ना कुछ और जब मैं बैठती हूँ ना 10-15 मिन आराम से निकाल लेती हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा ब्रेक लेने में अच्छा लगता और लेना भी चाहिए हर लेडरीस को क्योंकि काम का क्या है कि देखो काम तो पूर दिन लगा रहते लेकिन बीच-बीच में ब्रेक नहीं लोगे तो आपको इनर्जी कैसे मिलेगी तो अभी क्या है कि बारिस का मौसम है बारिस का मौसम मतलब इस टाइम में तो पहले मुमे मी बोला करती थी कि बादो वगेरा बादो से निकल के जो भी पता नहीं निकला है नहीं निकला है आप लोग बताना इस टाइम बारिस होया करती थी लेकिन पहले किसाब सभी तो ब करमा गरम अध्रन काल मीर्च मिल जाता है। तो बारिष का मजा दुखर ना pegी .. ouफिस जाी इनसार ना कि प्रिय siamo compressed, बच्चे को छोड़न चाय को मोई अपिस झाय रहा है। और काफी लोग भॉक करें, जिसके पास बहुत जड़ा हो जाता है। सुबह सुबह में वह करें तो है के बाद यह टांद गई निकलता है अच जीक दिए मेरा ही निस को पीछ शीख कि अब कि हम्हार जारी होगी तो दुनीच धिया भंड पासब अबदेते वर तौल प्लीस मैंट मत करना इग्नोर करना कर दो कर दो तो चाय पीने के बाद और थोड़ा सा रेश्टो लेने के बाद में फिर से आगई हूं कीचन में तो यह सब हिसा मैंने आज क्लिन किया था टाइल्स वगेरा सब कुछ इतने बड़े कीचन में डेली टाइल्स क्लिन करना पॉसिबल नहीं है तो एक एक दिन मैंने बटवारा क कर दिया है तो चाय है मैं आज तुम्हारी सवाई होगी आज तुम्हारी सफाई होगी तो यह विली करती हुए है मैं अब बशकू बाद और दिया लेकिन जब वोईस ओब दे लेने तो यह बता है कि जैसे मैं बशकूइट भरा पर चोड़ दी नहीं नहीं चान रहा है कि खुब्सूरत लग रहा था कांच के अंदर से बिस्किट दिख रहे थे तो मैं क्या कि उसको छोड़ दे यह सोच के चलो बाद में रखेंगे थोड़ा सा अच्छा लगएगा देखने में लकिन साम होते होते हैं, जो न चीटियों ने हमला किया कि सारा बिस्किट मुझे फेक ना पड़ा दो पकेट के बिस्किट में खराब हो गया, तो को मैंने फेक देए क्योंकि चिटी एक दू लगती है तो चल जाएगा लगिन जब चिटीों की भीड़ होना तो बिलकुल अच्छा नहीं लगता है अंडे बगर दे रहते हैं तो बिलकुल वो मुह में पढ़ता भी नहीं है और आज मैं एक साथ सारे काम निप्टाली है सुबस पर मॉर्निंग में ही और अभी टाइम वो रहे है नौ बज़ रहे हैं तो फटा पट फटा पट इन सब कर लोंगी क्योंकि काम टालोगी ना तो वह तलता ही रहेगा तलते रहे थोड़ा और थोड़ा और थोड़ा और करत और फूरा काम टाइम पे होता भी नहींए तो और टन्सन बढ़ जाती क्योंकि नेक्स डे भी पता हम सा काम एक्श्ट्र निकल लाए यह घर काम तो निकलता रहता है तो जो चीछा आप सोचाना वहीं टाइम पे कर लो तो सही रहता है तो अबाइब सकता बाइब को लाइब हो प्रादय को प्रादय के रहां किस्सके बाइब कोली अबाइब को बाइबा शखे इसान कर झाला है झाल लाइ भी राइ तो बस यहां पर मेरे सावर ले लिया है और भी बज़रे 11 तो मैं आगे हूं किचन में लंच बनाने के लिए तो बहुत ज़्यादा मन कर रहा था कड़ी खाने का तो आज में लंच में बना रही हूं कड़ी तो कड़ी आज में बना रही हूं दाल को पीस कर दाल को पीस कर कड मैं वाला एक्षादी ना तो दूस कड़ी का मजह ही अलग होता है तो आज सीम्पल से साधी सी कड़ी बना लोगी कोई पकड़ा या नहीं डाली हुआ हूं मैं साथ ही साथ मुझे दिग गया कि अर्यार मैंने तो सबजी दोया यह नहीं सबजी भी एक दिन पहले लाकर रखा हुआ था तो आज तो ऐसा हो रहा है कि मेरा काम खतम है नहीं नहीं काम निकलता रहा है कभी-कभी दिन ऐसे हेक्टिक हो जाता है कि काम की कम ही नहीं रहती है, भरमार रहता है, तो सुझी चलो यार, लगे हाथी, ये भी काम निट लेती है ताकि साम को तुम मैं आराम से रिलाक्स से बैटो, एक टाइम ऐसा होना चाहिए हम लोग के पास कि एक टाइम ना आप आरा लगा दूंगी और इस पर हमने दूसरा वाला चावल है था पहले वाला चावल थोड़ा सा चिप चिपा बनता था लेकिन यह वाला चावल है बिलकुल अलग अलग दाने हो जा रहा थे तो चावल कमचा तभी आता है जो चावल खिले खिले बनते हैं दाने अलग अलग हो जा छोगा जहांने और मेरत नहीं बीख हो जाते हैं hoje में नहीं अच्छों श्चाती अ स्क्रीट । सब्क्राइच जांगे आप हुआ प्रवएक है। मियरा जानी क्याक्ते हुआ है हैं अब स्क्राइब गुर्यीन कोुण हुआ है। कुछ पिसे दिन खाना भूब अव्हलों में भूब बिलती आट unpenny काने को तो ऐसा हो जाते कभी चार बज अविभाजे कौ खाये मैं काना खायगा ते डिआर खानाच बहुती यहां वह बोलती है कि मामा हम मेक साथ ही खाएंगे पापा को आने दो लेकिन मैं मना करती हूं अप लोग खालो पापा का कोई तो वक्त है नहीं कवाएंगे वो जब मैं कड़ी खाएंगे दिल खुस हो गया क्योंकि कड़ी बहुत यंवी बना था हालागी बनता तो हमेंसे ही लेगिन कोई कोई दिन ऐसा आ जाता है जिसे अच्छी बन जाती है तो यह रहा आज का ब्लोग आप लोग बताना आज का ब्लोग कैसा लगा अच्छा लगा तो जीवर के प्यार दीजिए सपोर्ट करें यार प्लीस आप लोग को सपोर्ट के मुझे बहुत ज़्यादा जरूरत है आपके प्यारे प्यारे कमेंट पढ़ती हुना दिल को सुझाता है और आप लोग के कमेंटी बहुत ज़्यादा कम आते है तो प्लीस मिला सपोर्ट और अपना ख्याल रखिए पुरी फैमिली का ख्याल रखिए मिलते हैं नियू ब्लॉग के साथ तब तक के लिए पाए